हेलो प्यारे बच्चों, welcome to our channel Edu Villa Point. चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं। Worksheet नंबर टू है, कार्यपत्रक टू है, विज्ञान की worksheet है क्लास नाइन्थ के लिए Hindi Medium में। आज का टॉपिक है हमारा कोशिका। बच्चों क्या आप जानते हैं कि सभी जीव जंतु जो है सूक्ष्म संरचनाओं से बने होते हैं जिन्हें हम कोशिका कहते हैं। ठीक है, कोशिकाएं इतनी ज़्यादा सूक्ष्म, सूक्ष्म का मतलब होता है छोटी, इतनी छोटी इतनी छोटी इतनी छोटी होती है कि आप इन्हें अपनी खुली आंखों से नहीं देख सकते। इनको देखने के लिए आपको माइक्रोस्कोप यानी मैग्नीफाई, इसको बड़ा करने की जरूरत होगी ताकि किसी चीज़ से आप इसको बड़ा करके देख सकें माइक्रोस्कोप से, तब आप देख पाएंगे। कुछ, केवल कुछ कोशिकाएं ऐसी हैं जो अंडे जैसी होती हैं, कुछ कोशिकाओं को छोड़कर, जैसे अंडा, ठीक है। तो ऐसी ये जो कोशिकाएं हैं बहुत ही छोटी होती है, पहली बात तो आप ये जान लीजिए। दूसरी बात की, दूसरी मेन इंपॉर्टेंट बात क्या है कि सभी जीव जंतु किससे बने होते हैं? कोशिकाओं से, यानी हमारे शरीर में भी कोशिका होगी। आप क्या बात, क्या आप ये जानते हैं कि जो शुतुरमुर्ग का अंडा है सबसे बड़ी कोशिका है और एक जीवाणु सबसे छोटी कोशिका मतलब होती है। यानी शुतुरमुर्ग का अंडा जो है सबसे बड़ी कोशिका है और जीवाणु जो है बैक्टीरिया वो सबसे छोटी कोशिका होती है। कोशिकाएं जीवन की संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई है। इसका मतलब ये होता है कि हमारे जीवन में जो भी क्रिया हो रही है हमारी बॉडी के अंदर, वो सब कोशिकाओं की वजह से ही है। यानी कोशिका नहीं है तो कोई भी जीव जंतु जो है वो जीवित नहीं है, जीवित ही इसी की वजह से है। ये सबसे छोटी लिविंग यूनिट है ये। जैसे कि देखिए बिल्डिंग बनने के लिए, आपके घर में बनने के लिए, बिल्डिंग बनने के लिए ईंटों की जरूरत होती है कि नहीं होती है? ईंटों से बिल्डिंग बनता है। वैसे ही किसी भी जीव का निर्माण करने के लिए कोशिकाओं की जरूरत होती है। क्या आप ये जानते हैं कि कोशिका की खोज किसने की? चलिए आज हम पढ़ते हैं। रॉबर्ट हुक ने सोलह सौ पैंसठ में सबसे पहले कोशिकाओं की खोज की थी, जब उसने मृत कॉर्क की पतली सतह में, मतलब उसने क्या किया, जो सूक्ष्मदर्शी थे से मृत कॉर्क की पतली सी सतह में मतलब उसको क्या देखा था, छोटी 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 संरचनाएं देखी उसने और उसको उसने नाम दिया था कोशिका का। तो हमने क्या जाना कि सबसे मेन बात, कोशिका की खोज किसने की और कोशिका का नाम किसने दिया, दोनों ही काम रॉबर्ट हुक ने किया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आप ये जानते हैं कि कुछ जीव तो सिर्फ एक ही कोशिका से बनते हैं, मतलब एक ही कोशिका है। हमारी बॉडी में देखिए लाखों करोड़ों कोशिकाएं हैं मनुष्य के शरीर में, लेकिन कुछ ऐसे जीव हैं जिनकी बॉडी में सिर्फ एक ही कोशिका है और ऐसे जीवों को एक कोशिकीय जीव कहते हैं, जैसे कि अमीबा, पैरामीशियम। चलिए इनके चित्र देखते हैं हम। ये देखिए चित्र नंबर एक है, इसमें आपको ये फिगर दिख रही है ना, ठीक है, पैरामीशियम, अमीबा, ये सब जो हैं एक कोशिकीय जीव हैं। ये वाला चित्र आप देखेंगे एक कोशिकीय जीव, यानी वो जीव जिनमें सिर्फ एक ही कोशिका होती है उन्हें कहते हैं एक कोशिकीय जीव। ठीक है, अब एक से ज्यादा कोशिका यानी अनेक कोशिकाएं हैं तो उन जीवों को क्या बोलते हैं? बहुकोशिकीय जीव, जैसे कि चूहा, पेड़, मनुष्य। एक आध कमेंट आप जरूर करेंगे बहुकोशिकीय जीव का। तो बहुकोशिकीय जीव का आ, मतलब ये होता है कि वो जीव जिनमें बहुत सारी कोशिकाएं हैं। क्या पौधों में भी बहुत, देखिए पौधों में भी है जाइलम फ्लोएम, दो मेन कोशिकाएं हैं। मनुष्य में, जंतुओं में रक्त कोशिका होती है, तंत्रिका कोशिका पूरी बॉडी में जाल की तरह फैली हुई है। जूम करके मैं आपको दिखाती हूँ कि ये देखिए मनुष्य के अंदर इतने टाइप की कोशिकाएं आपको, बेसिक ये जो मेन टाइप है वो ये है। जैसे मसल सेल्स, जो हमारी मसल्स में जो कोशिका होती हैं उसे मसल सेल्स कहते हैं। फैट सेल, मांस जो जिसकी वजह से फैट जमा होता है हमारी बॉडी में, bone cell, blood cell, nervous cell, epithelial cell, immune cell, immune system जो हमारा है इसकी वजह से ही है। और जो फेल मेल और फीमेल यानी मनुष्य में लड़का और लड़की, इनमें नर में तो सेक्स सेल्स ये वाले होते हैं, स्पर्म बोलते हैं इसको, और जो लेडी होती है उनमें होता है ये एग। ठीक है, एक यही अंतर है, बाकी मेल फीमेल में बाकी सारी सेम है। ये सारी कोशिकाएं मेल फीमेल सब में पाई जाएंगी, लेकिन ये सिर्फ मेल में होता है और ये फीमेल में होता है। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा हमने क्या पढ़ा अभी तक कि एक कोशिकीय जीव और बहुकोशिकीय जीव में अंतर उदाहरण के साथ, और हमने कुछ एग्जाम्पल भी देखे विद चित्र, आप इनको दो तीन बार देखिए। इवन नर्वस सेल जो है उसका चित्र भी बनाइए, प्रैक्टिस कीजिए, एग्जाम में आता भी है। अब देखिए यहाँ पर कोशिका का इन्होंने बना रखा डायग्राम कि कोशिका के अंदर भी कुछ चीज़ें होती हैं, क्या-क्या होती हैं। देखिए कोशिका, ये एक कोशिका है तो ये न्यूक्लियस हो गया, ठीक है, बाहर का मेम्ब्रेन है और न्यूक्लियस का भी अंदर मेम्ब्रेन दिख रहा है। तो अगर हम ये सभी कोशिका दिख रही है छोटी छोटी सब बना रखी है, तो जो बाहर का दरवाजा उसे सेल मेम्ब्रेन बोलते हैं और जो न्यूक्लियस का दरवाजा है उसे न्यूक्लियर मेम्ब्रेन कहते हैं। चारों तरफ से आउटलाइन है और अंदर वाले को न्यूक्लियस बोलेंगे और बाहर जो लिक्विड है वो साइटोप्लाज्म कहलाता है। जिस प्रकार से हमारे घरों में दरवाजे होते हैं ना, दरवाजा बंद हो गया तो आर पार कोई चीज आ जा नहीं सकती, ठीक उसी प्रकार से कोशिकाओं में भी जो है मेम्ब्रेन होते हैं। मेम्ब्रेन मतलब दरवाजा, एक दो दरवाजे हुए एक तरह से। देखिए न्यूक्लियस का अपना मेम्ब्रेन है और सेल का अपना मेम्ब्रेन है। सेल के अंदर न्यूक्लियस होता है, मेन सेंटर होता है जहां से मेन काम चलता है, तो उसको बोलते हैं न्यूक्लियस। ठीक है, क्लियर हुआ ये।
अब देखिए ये बता रहा है कि जो कोशिकाएं हैं उसके अंदर भी भिन्न भिन्न प्रकार के अंग होते हैं, कोशिकांग बोलते हैं उनको, जो मैंने आपको यहाँ बताया इस चित्र में, ठीक है। जैसे केंद्रक, कोशिका झिल्ली, कोशिका द्रव। केंद्रक अंदर वाले को बोलते हैं, न्यूक्लियस को केंद्रक बोलते हैं। कोशिका झिल्ली है, ठीक है, कोशिका द्रव्य जो साइटोप्लाज्म है उसको बोलते हैं, और रिक्तिका आदि। ये सब आप लोग इसको अभी पढ़ेंगे आगे, नेक्स्ट वीडियोस में आएंगी, चैप्टर्स आएंगे। तो कोशिकांग, कोशिकांग का मतलब क्या होता है? कोशिका के अंग, ये सारे पार्ट्स हैं कोशिका के। और कोशिका कहाँ होती है? हमारी बॉडीज में, ठीक है, समझ में आ गया। तो इतनी छोटी कोशिका और उसके भी अंग हैं, उन सबके भिन्न भिन्न कार्य होते हैं, सब अपना अपना काम करती हैं, किसी का कुछ काम है, किसी का कुछ काम है। चलिए क्वेश्चन के आंसर पे आते हैं, कोशिकाएं किन्हें कहते हैं और ये कहाँ पाई जाती हैं। तो चलिए देखिए, एक तो इसी में जवाब है। देखिए सूक्ष्म जीव, जो जीव होते हैं उनमें सूक्ष्म संरचनाएं होती हैं जिन्हें कोशिका कहते हैं। क्वेश्चन नंबर एक का आंसर। और कहाँ पाई जाती है? जीवों के शरीर के अंदर। आप ये लिख देंगे तो सिर्फ इसी में ही आंसर दिख रहा है ये, ठीक है। तो आप ये पूरा यहाँ तक भी ले सकते हैं इसको। चलिए क्वेश्चन नंबर दो का आंसर, एक कोशिका और बहुकोशिका जीव में क्या अंतर है? कोई दो अंतर बताना है। तो देखिए एक तो परिभाषा बता दीजिए, दूसरा उदाहरण। तो आप यहाँ से शुरू कीजिए और यहाँ तक लीजिए। देखिए एक अंतर तो ये हो गया डेफिनेशन, दूसरे अंतर में उदाहरण लिख सकते हैं। इसमें भी एक अंतर ये हो गया, दूसरा ये हो गया। इसको आप टेबल फॉर्म में कीजिएगा तो ज़्यादा आसान रहेगा याद करना भी। नेक्स्ट है, सबसे बड़ी कोशिका का नाम बताइए और क्या यह दिखाई देती है? हाँ, अंडे वगैरह तो दिखाई देते हैं ना। तो देखिए हमने यहाँ पढ़ा था शुतुरमुर्ग का अंडा सबसे बड़ी कोशिका है, क्या ये दिखाई देती है? तो यहाँ पे हमने पढ़ा था अंडे तो दिखाई देते हैं, तो हम इसका आंसर लिख देंगे हाँ, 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 यह दिखाई देती है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कोशिका की खोज किसने की और कब की? तो इसका आंसर भी हमारे पास है, रॉबर्ट हुक ने सोलह सौ पैंसठ में की थी, ठीक है। किसने की? हो गया रॉबर्ट हुक ने। कब की? सोलह सौ पैंसठ में कोशिका की खोज की। क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर है। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। तो आप बताइएगा कोशिका का नाम किसने दिया था? कमेंट में ज़रूर बताना है, आपके कमेंट का इंतजार रहेगा। Till then take care, bye bye. जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो में लेकर आऊँगी। चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा।